बढ़ते हैं अगली खबर की ओर और बात करते हैं कोरोना संकट की। सीवान में कोरोना संक्रमण एक और मरीज की पुष्टि हुई है। आपको बता दें कि सीवान में साढ़े तीन साल के बच्चे में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई है और इसी के साथ बिहार में कोरोना केस बढ़कर अब पाँच सौ उनतीस हो गया है। बिहार सरकार के हेल्थ सेक्रेटरी की ओर से जारी ट्वीट में आज पहला अपडेट जारी किया गया है, जिसके अनुसार सीवान का एक साढ़े तीन साल का बच्चा कोरोना संक्रमित पाया गया है। लगातार बिहार में संक्रमण की पुष्टि होती जा रही है, लगातार बिहार में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है और अब ये आंकड़ा बढ़कर पाँच सौ उनतीस हो गया है। सीवान से एक और संक्रमण की पुष्टि हुई है, जहां साढ़े तीन साल का बच्चा कोरोना संक्रमित पाया गया है।